सप्ताह भर से चल रहे विज्ञान सर्वत्र पूज्यते कार्यक्रम का आज राष्ट्रीय विज्ञान दिवस पर शिमला के गेयटी थिएटर में समापन हुआ। शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह ठाकुर ने कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में शिरकत कर विज्ञान सप्ताह के विभिन्न प्रतियोगिताओं में विजेताओं को पुरस्कार देकर सम्मानित किया। वहीं युवा विज्ञान पुरस्कार 22 के तहत भी विज्ञान विषय में अव्वल आने वाले प्रदेश के एक बच्चों को पुरस्कृत किया गया। इस मौके पर शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह ठाकुर ने कहा कि आज का युग विज्ञान का है। बच्चे विज्ञान में ज़्यादा से ज़्यादा रुचि ले, इसके लिए सरकार ने 2018 से युवा विज्ञान पुरस्कार योजना शुरू की है, जिसके अंतर्गत हर वर्ष जमा दो में विज्ञान विषय में टॉप 10 और इसके क्रमशः रैंक लाने वाले एक बच्चों को पुरस्कार वितरित किए गए हैं। युवा विज्ञान पुरस्कार का उद्देश्य नए वैज्ञानिकों को प्रोत्साहित करना है।
आज नेशनल साइंस डे था और इस मौके पर हिमाचल प्रदेश के 134 बच्चों को पुरस्कृत किया गया है। सन 2018 में जयराम ठाकुर जी के मुख्यमंत्री बनने के बाद ये पुरस्कार देना प्रारंभ किया था और जिसमें जो पहली कैटेगरी में बच्चे आते हैं उनको एक लाख रुपए दिया गया, दूसरे को नब्बे हज़ार, फिर अस्सी हज़ार और आखिर जो दस में उनको दस हज़ार पे एक बहुत अच्छी राशि युवा वैज्ञानिकों को प्रोत्साहन के लिए दी गई है और आज छैंतालीस लाख रुपया जो है इस साइंस एंड टेक्नोलॉजी और हिमकोस्टे के माध्यम से इन बच्चों को दिया गया है। और जहाँ तक है कि बच्चे हर क्षेत्र के बच्चे थे, उसमें निजी स्कूल के बच्चे भी और सरकारी स्कूल के बच्चे भी हैं, लेकिन बच्चे तो सभी अपने हैं, वो चाहे सरकारी क्षेत्र में चाहे निजी क्षेत्र के बच्चे हैं। तो लेकिन मुझे लगता है कि तब भी तुलनात्मक दृष्टि से आपका जो प्रश्न आया कि उसमें सरकारी स्कूल के बच्चे कुछ कम थे, तो निश्चित रूप से उसमें और अधिक ध्यान देने की आवश्यकता है ताकि वहाँ के बच्चे भी हमारे इस प्रकार की प्रतियोगिता में और अच्छे तरीके से आ सकें। महत्वपूर्ण है और इसके बिंदु तो खैर मैंने अध्ययन नहीं किए हैं, लेकिन साइंस एंड टेक्नोलॉजी और पॉलिसी जो आज यहाँ पर लॉन्च की गई है बहुत महत्वपूर्ण है और मुझे लगता है कि देश के बहुत कम राज्य ऐसे जिनकी अपनी ऐसी पॉलिसी बनी है जो हिमाचल प्रदेश की सरकार ने आज लॉन्च की है।